नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका Sarkari Pariksha चैनल के agniveer vayu सीरीज में। दोस्तों, agniveer vayu सीरीज में साइंस सब्जेक्ट के तहत मैंने आपके साथ फिजिक्स के दो सेट डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपने वो वीडियोज नहीं देखी हैं तो प्लीज आप उनको देखें, because काफी हेल्पफुल वीडियोज हैं। तो आज आपके साथ मैं फिजिक्स का तीसरा सेट डिस्कस करने वाला हूं, यानी कि आज भी हम 25 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और ये क्वेश्चंस काफी इजी हैं, मॉडरेट लेवल के हैं। जब इनको सॉल्व करके दिखाऊंगा ना तो आपको लगेगा यार काफी इजी क्वेश्चंस हैं और आप बिल्कुल एग्जाम में सारे क्वेश्चन करके आने वाले हैं। तो बिल्कुल ऐसा होगा, अगर आप यहाँ पे तीनों सेट के वीडियोज को देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, तो आपको आइडिया जरूर मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको अपनी तैयारी करनी है साइंस सब्जेक्ट में फिजिक्स पेपर की, राइट। तो चलिए टाइम को बिना वेस्ट किए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, which electromagnetic wave has maximum wavelength? X rays, gamma rays, radio wave या इंफ्रारेड वेव। अच्छा, लास्ट वाले सेट में हमने जो क्वेश्चन डिस्कस किया था उसमें लाइट के टर्म में ये क्वेश्चन पूछा गया था। अब यहाँ पे वर्डिंग चेंज कर दिया है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वर्ड बोल रहा है, है ना, तो कंफ्यूज नहीं होना है। लाइट भी क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तो जिस तरीके से लाइट बिहेव कर रही है उसी तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी बिहेव करेंगी, अपनी प्रॉपर्टीज को होल्ड करती हैं, राइट। तो यहां पे पूछा जा रहा है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव मतलब कौन सी वेव ज्यादा वेवलेंथ रखेगी, है ना। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे रेडियो वेव की जो वेवलेंथ है इनमें सबसे ज्यादा है और अपने वेवलेंथ की वजह से ही ये लॉन्ग टर्म दूरी तय कर पाती है और मैक्सिमम जगह पे ये पहुंच पाती है। अपने वेवलेंथ की वजह से ही आप रेडियो सुन पाते हैं, मतलब रेडियो वेव्स की जो वेवलेंथ है उसी की वजह से आप घरों के अंदर, है ना, कोई भी रूम में आप रहें, रेडियो आप सुन पाते हैं, राइट। तो इस प्रॉपर्टी की वजह से ऐसा हो पाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, when an electromagnetic wave moves from one medium to another medium then which quantity will not change? Wavelength, speed, frequency या नन ऑफ these. Again फिर यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात बोल रहा है, है ना। लाइट के टर्म में आपको जिस तरीके से यहाँ पे प्रॉपर्टी समझ में आ रही है उसी तरीके से electromagnetic waves, other electromagnetic waves की प्रॉपर्टीज को भी समझना है, है ना। तो देखिए यहाँ पे जो वेवलेंथ होती है, स्पीड होती है, वो चेंज हो जाती है जब भी कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, है ना, मूव करती है। तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी जो है वो चेंज नहीं होगी। तो भैया यहाँ पे अगर वर्डिंग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोल रहा है या लाइट बोल रहा है तो कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों का मतलब एक ही है, प्रॉपर्टी दोनों में होल्ड करेगी, राइट। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, सी हो गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
If a wire of uniform area of cross section is cut into two equal parts, the resistivity of each parts will be four times, double, half या सेम। अब यहाँ पे एक यूनिफॉर्म वायर की बात की जा रही है। यूनिफॉर्म जब भी वर्डिंग बोलेगा तो इसका मतलब है कि उसके सारे डायमेंशन क्या हैं, सेम है। मतलब उसकी लंबाई, उसकी चौड़ाई हर एक पॉइंट पे और उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया हर एक पॉइंट पे, मतलब जहां से भी आप उसको कट करेंगे उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया जो होगा वो सेम मिलेगा, राइट। तो ऐसी वायर को कट किया जा रहा है इक्वल पार्ट्स में, पूछा जा रहा है कि the resistivity of the each parts will be. तो फिर आप याद करिए, मैंने आपको बोला है कि जब भी रेजिस्टिविटी की बात करेगा तो इसका मतलब है कि ये एक प्रॉपर्टी है जो किसी मैटर की प्रॉपर्टी होती है, मैटर के नेचर पर डिपेंड करती है, आप किस मैटर की बात कर रहे हैं, है ना। हर एक मैटर की अपनी रेजिस्टिविटी होती है और रेजिस्टिविटी एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से जो करंट फ्लो होने का नेचर होता है वो क्या होता है, रेजिस्ट होती है उस मैटर के द्वारा, मतलब वो मैटर अपने में से करंट फ्लो होने को रेजिस्ट करता है, राइट। तो वो प्रॉपर्टी क्या होती है, रेजिस्टिविटी होती है। तो आप इसको कितने भी पार्ट्स में कर लो, रेजिस्टिविटी जो होगी वो सेम रहेगी, राइट। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, राइट। चलिए देखते हैं next question, find the equivalent resistance of the given circuit. अब इस तरीके से आपको सर्किट दे दिया जाएगा, पूछ लिया जाएगा कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा, है ना। इसी तरीके से कैपेसिटेंस का भी आपको सर्किट दे दिया जाएगा, पूछ लिया जाएगा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या होगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको सर्किट का कॉम्बिनेशन पता होना चाहिए कि वहां पे सर्किट में जो अरेंजमेंट हैं, डिफरेंट जो पार्ट्स हैं, डिफरेंट जो गैजेट्स उसमें लगे हैं, अप्लायंसेस लगे हैं, वो किस कॉम्बिनेशन में है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है या सीरीज कॉम्बिनेशन में है, है ना। जब आप ये आसानी से पहचान जाओगे तो तुरंत फॉर्मूला अप्लाई करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अब आप देखो यहाँ पे एक ये रजिस्टर है, एक ये रजिस्टर है, है ना। तो दोनों जो है वो क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। और पैरेलल कॉम्बिनेशन में जब होते हैं तो इक्विवेलेंट जो रेजिस्टेंस होता है वो क्या होता है, उसका फॉर्मूला होता है one upon R E is equal one upon R one plus one upon R two, ये होता है। अच्छा जी, तो आपको आर ई नहीं पता है, आपको आर वन तो पता है सिक्सटी, are to भी पता है थर्टी, इनका एलसीएम क्या हो जाएगा, इनका एलसीएम हो जाएगा सिक्सटी, है ना। ये वन टाइम्स जाएगा, ये टू टाइम्स जाएगा, क्या मिलेगा three upon sixty, it means it is one upon twenty. तो अगर आप इससे देखोगे तो आर ई की वैल्यू क्या निकल कर आएगी, आर ई की वैल्यू निकल कर आएगी ट्वेंटी ओम, राइट। बड़े आसानी से सॉल्व कर लिया। सिर्फ क्या देखना था कि किस कॉम्बिनेशन में यहाँ पे रजिस्टर कंबाइन किए गए हैं, जोड़े गए हैं। तो पैरेलल में है, फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। सीरीज में होता तो सीधे क्या हो जाता, R is equal R one plus R two हो जाता, इजीली आप उसको ऐड कर लेते, है ना। तो ये है। चलिए देखते हैं next question.
A solid spherical conductor is placed in an external electric field. It is given a charge Q, the charge Q. अब यहाँ पे एक सॉलिड कंडक्टर लिया जा रहा है, स्फीयर लिया जा रहा है, स्फेरिकल शेप में लिया जा रहा है। पूछा जा रहा है कि अगर उसको हम एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं और उसको चार्ज Q भी देते हैं, तब वहां पे क्या होगा उस स्फीयर में चार्ज के साथ। Is distributed uniformly throughout the sphere, is distributed non uniformly but throughout the sphere, या is distributed uniformly on the surface of the sphere, या is distributed non uniformly on the surface of the sphere. तो थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको समझा दूं। देखिए, जब भी हम यहाँ पे एक कंडक्टिंग स्फीयर की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि एक कंडक्टिंग जो स्फीयर होता है उसमें जब आप कोई चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो पूरा का पूरा जो चार्ज है वो सरफेस से आ जाता है। इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड जो हो जाती है वो क्या होती है, जीरो हो जाती है। और जब आप उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में इंट्रोड्यूस करते हैं तो वहां पे एक्स्ट्रा चार्ज इंड्यूस होता है, राइट। और वो जो टोटल चार्ज बनता है वहां पे वो नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, राइट। वो डिपेंड करता है कि किस तरीके से वहां पे फील्ड की स्ट्रेंथ है, राइट। तो यहाँ पे आ, क्या हो जाएगा, is distributed non uniformly but throughout the sphere, right. ये आप इसको अच्छे से दिमाग में रख लीजिए, ये होगा इस क्वेश्चन का आंसर, राइट। कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता ही दिया, दिमाग में रखिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider a car moving with a constant acceleration along a straight road and distance covered by the car is given by equation this 9 meters, then find the ratio of acceleration and initial velocity of the car at the start. अब देखिए इस तरीके से क्वेश्चन जो है ना, पढ़ने में आपको लगता है यार बड़े क्वेश्चंस आ गए, काफी बड़ा क्वेश्चन हो गया, इक्वेशन भी दे दी यहाँ पे, है ना, फंक्शन के रूप में दे दिया, टाइम के रेस्पेक्ट में आप कैसे क्या निकालें। तो घबराना नहीं है, मेन कॉन्सेप्ट आपको अपने दिमाग में रखना है। आपको पता है कि जब भी यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का फंक्शन दिया जाएगा टाइम के रेस्पेक्ट में तो उसको सिर्फ डिफरेंशिएट करके आप वेलोसिटी फाइंड कर सकते हैं। फर्दर अगर आप उसको डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको एक्सेलरेशन मिल सकता है। तो भैया बस इतना ही तो है, दो बार आप इसको डिफरेंशिएट कर लो, एक बार करने पे आपको वेलोसिटी मिल जाएगी, दूसरी बार करने पे आपको एक्सेलरेशन मिल जाएगा, जो मिलेगा रेशियो निकाल लो, है ना। तो चलो यहाँ पे डिफरेंशिएट कर लेते हैं। एस इज इक्वल क्या है, five t square plus three t plus nine. अगर आप इसको टाइम के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे तो क्या मिलेगा, ये यहाँ पे मिलेगा टेन, टेन टी, है ना, ये थ्री मिलेगा, ये जीरो हो जाएगा because ये कांस्टेंट है। तो यहाँ से क्या मिल रहा है, यहाँ पे वेलोसिटी मिल रही है, है ना। अच्छा, टेन टी प्लस थ्री, है ना। तो आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि रेशियो निकालना है वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन का, initial velocity of the car at the start, right. मतलब कि इनिशियल कंडीशन पे आपसे पूछ रहा है, तो इनिशियल जब भी वर्डिंग बोलेगा तो इसका मतलब टाइम की वैल्यू क्या है, जीरो है, है ना। चलिए तो यहाँ पे आप क्या कर लो, v की वैल्यू निकाल लो। V की वैल्यू क्या निकलेगी, यहाँ पे जीरो रख दो, v की वैल्यू आ गई थ्री, थ्री मीटर पर सेकेंड। अब आपको एक्सेलरेशन निकालना है, तो आपने क्या करना है, इसको फर्दर डिफरेंशिएट कर लेना है टाइम के रिस्पेक्ट में। क्या हो जाएगा, d v by d t is equal, ये हो जाएगा टेन, क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, और ये कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा, यानी कि एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या आ गई, टेन आ गई। अच्छा, अब अगर आपसे पूछ रहा है कि ए बाई वी या ए टू वी है तो वो क्या हो जाएगा, टेन अपॉन थ्री हो जाएगा, मतलब कि टेन इज टू थ्री। ये आ गया भैया रेशियो। कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, option A is the correct option, right. तो इस तरीके से आपको सॉल्व कर लेना है। बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट दिमाग में रखना है, बहुत ज्यादा लैंग्वेज कितना भी घुमा फिरा के दे दे, बस दो तीन वर्ड आपको समझना है, टाइम के रिस्पेक्ट में समझना है, और जो फंक्शन गिवन है वो किसका फंक्शन गिवन है, है ना, तो उसको आप यूज करके कर सकते हैं, राइट। चलिए देखते हैं next question, which one of the following statement is correct. अब एक स्टेटमेंट के टर्म में क्वेश्चन आ जा रहा है। स्टेटमेंट के टर्म में देखिए इस एग्जाम में ना आपके टर्म अगर आप देखोगे नंबर ऑफ क्वेश्चंस को, मैंने जितने भी अभी ये तीसरा सेट चल रहा है, आप पिछले दोनों सेट को आप देखो तो उसमें स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन भी काफी हैं। इसका मतलब ये है कि आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी भी होनी चाहिए। जिस भी पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी की बात कर रहा है एग्जामिनर, उसका कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। अगर आप, आपको पता होगा, उनकी प्रॉपर्टीज पता होंगी, डेफिनेशन पता होगी, तो जरूर आप उन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस को इजीली कर पाओगे आसानी से, करेक्टली, है ना। तो देखिए रोलिंग फ्रिक्शन और स्लाइडिंग फ्रिक्शन की बात हो रही भैया। तो अब आप देखिए कि जब भी कोई बॉडी रोल करती है तो उसका जो एरिया होता है, है ना, क्या होता है कि वो किसी न किसी सरफेस से टच करके रोल करता है, है ना। तो जो एरिया ऑफ कांटेक्ट होता है वो काफी कम होता है रोल करने वाली बॉडी में, है ना। लेकिन जब वो स्लाइड करती है कोई बॉडी, तो स्लाइडिंग में क्या होता है कि एरिया ऑफ कांटेक्ट ज्यादा होता है। और आपको पता है कि फ्रिक्शन फोर्स जो है वो क्या होता है, दो सरफेस के बीच लगने वाला फोर्स होता है, एक नेगेटिव फोर्स की तरीके से ये काम करता है मोशन में, है ना। मोशन को क्या करता है, डिक्रीज करने की कोशिश करता है। तो जब एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट ज्यादा होगा तो फ्रिक्शन फोर्स भी ज्यादा लगेगा, है ना। तो यही से, इस कॉन्सेप्ट से ही दिमाग में आप रखिए फटाफट। अगर आपको नहीं भी याद है, सिर्फ आपको इतना याद है कि एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट ज्यादा होने की वजह से फ्रिक्शन ज्यादा लगेगा, तो आप यहाँ पे स्टेटमेंट पढ़ के क्वेश्चन को कर जाओगे, है ना। तो इसका मतलब यह है कि रोलिंग फ्रिक्शन जो होगा वो होगा कम होगा, स्लाइडिंग फ्रिक्शन जो होगा वो ज्यादा होगा। किसमें है, किस ऑप्शन में है, rolling friction is less than sliding friction, है ना, यही है, ये आपने करेक्ट कर लिया, राइट, हो गया करेक्ट। तो बड़ा आपको एकदम से बड़ी आसानी से सॉल्व कर लेना है। दिमाग में सिर्फ ये रखना है कि डेफिनेशन क्या है और उसका टू द पॉइंट क्या है। मतलब आपको बहुत फॉर्मूले, बहुत उसमें डिस्क्रिप्टिव में नहीं जाना है, सिर्फ और सिर्फ टू द पॉइंट वहां पे सोचना है और टू द पॉइंट यहाँ पे सॉल्व करना है। चलिए देखते हैं next question. The ratio of the radii of two planets are respectively as one is to four and the ratio of their densities are respectively one is to two. The find, then find the ratio of the acceleration due to gravity at their surfaces. है ना, दो प्लैनेट्स हैं और बोला जा रहा है कि उनके रेडियाई का जो रेशियो है वो वन इज टू फोर है और उनके डेंसिटीज का जो रेशियो है that is one is to two. अब उनके एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का आपको रेशियो पता करना है, है ना। तो मान लेते हैं कि दो प्लैनेट्स हैं ए और बी। चलिए अब आपको पता है कि जनरल फॉर्मूला क्या होता है, मतलब कि जी का जो जनरल फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो होता है G M upon R square, है ना। मान लो इसको अर्थ के टर्म में, राइट। चलिए अब एक प्लेनेट को लेते हैं, मान लो प्लेनेट ए है, तो प्लेनेट ए के लिए जी ए क्या हो जाएगा, G M A upon R A का होल स्क्वायर, है ना। और जी बी क्या हो जाएगा, जी बी हो जाएगा G M B upon R B का होल स्क्वायर, यही होगा ना। अच्छा जी, तो चलो यहां पे आपको क्या कर लेना है, क्योंकि डेंसिटी के टर्म में भी बात की जा रही है तो आपको डेंसिटी के टर्म में यहाँ पे एक्सप्रेशन रख लेना है, फॉर्मूला मेकिंग कर लेना है। डेंसिटी कहाँ पे मिलेगी, मास को अगर आप वॉल्यूम इंटू डेंसिटी कर लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, डेंसिटी में एक्सप्रेस हो जाएगा। तो ऐसे कर लेते हैं। अब चूंकि आप प्लेनेट की बात कर रहे हैं, प्लेनेट को हम एक स्फेरिकल बॉडी की तरह कंसीडर करते हैं और स्फेरिकल बॉडी का जो वॉल्यूम होता है that is four by three pi R cube into density आप कर लोगे, मास आ जाएगा। तो चलो जी ए को आप इस तरीके से लिख लो, जी ए इक्वल क्या हो जाएगा, G four by three pi R A का whole square into rho A, ये मान लो इसकी डेंसिटी है, है ना। और ये क्या हो जाएगा, आर ए का होल स्क्वायर हो गया। अच्छा जीबी की वैल्यू क्या मिल जाएगी, जीबी के लिए भी इसी तरीके से आप लिख लो, four by three pi R B का whole square and rho B upon R B का होल स्क्वायर। समझ में आ रहा है ना। चलिए अब इसको आप क्या कर लो, इसको आप यहां पे देखो ये क्या हो जाएगा, जी ए अपॉन जी बी अगर आपको करना है तो जी ए अपॉन जी बी जब आपको करना है तो आपने क्या कर लिया, इस तरीके से कर लिया, है ना। अब आप देखो ये जब आप लिखोगे फोर बाई थ्री, मैं यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं, ओरली आप इसको कर सकते हो, सिर्फ आपको समझ में आए इसलिए इसलिए इसको लिख रहा हूं, है ना। बहुत बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर लेना है, ओरली आपको सॉल्व कर लेना है। तो ये आर ए का whole square upon G four by three pi R B का, सॉरी यहां पे हमें क्यूब रखना है हर जगह, है ना, four by three pi R cube.
तो ये क्यूब हो जा रहा है, तो four by G four by three pi R B cube, यहाँ पे कुछ मार्क नहीं हो पा रहा है, ये आप इसको क्यू मानो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, रो बी अपॉन, थोड़ा सा यहाँ पे इशू आ रहा है, आर बी का होल स्क्वायर, है ना। अब आप देखो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा इससे, यहाँ पे क्या मिलेगा, R square R A square मिलेगा। उसी तरीके से आर बी स्क्वायर में से ये कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा, आर बी मिलेगा, जी बाई थ्री पाई ये भी कैंसिल हो जाएगा। कहने का मतलब यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पे आपको मिल रहा है आर ए रो ए, है ना, और यहाँ पे क्या मिलेगा, R B into rho B. Simple तरीके से आपको मिल जा रहा है। अब आपने क्या कर लेना है, वैल्यू को रख लेना है, R A upon R B, यानी कि R A is to R B क्या है, वन इज टू फोर है, मतलब कि वन अपॉन फोर, और डेंसिटी का क्या है, वन इज टू टू है, तो आपने क्या कर लिया, वन इज टू टू कर लिया, क्या मिल गया, वन अपॉन एट मिल गया, है ना। तो इसका मतलब है कि वन इज टू एट होगा। क्या, G A is to G B की जो वैल्यू है that is one is to eight मिल जाएगी। तो चलिए ऑप्शन क्या हो गया, ए करेक्ट हो गया। तो बड़ी आसानी से आपने सॉल्व कर लिया। यहाँ पे आपको क्या करना था, मास, पहले फॉर्मूला देखना है, जनरल फॉर्मूला क्या है, जनरल फॉर्मूला ये है। अब इसमें आपने क्या कर लिया, मास को वॉल्यूम और डेंसिटी में कन्वर्ट कर लिया और यहाँ पे रिलेशन को सेटिस्फाई कर लिया, सॉल्व कर लिया, मिल गया आंसर, है ना, बड़ा आसान था। चलिए देखते हैं next question. For projectile motion the correct relation between maximum height h and the range r is. यहाँ पे मैक्सिमम uh, हाइट और रेंज के बीच रिलेशन को पूछ रहा है और यहाँ पे गिवन है कि theta is angle of projection, मतलब कि जिस एंगल से आप uh, उस बॉडी को प्रोजेक्ट कर रहे हैं वो एंगल है। तो बताइए <clears throat> यहाँ पे रिलेशन क्या मिलेगा। बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है, सिर्फ यहाँ पे फॉर्मूला दिमाग में रख लेना है। फॉर्मूला क्या है, राइट, आपको पता है कि एच की जो वैल्यू होती है, फॉर्मूला जो होता है that is V square V square sine square theta upon two g, ये होता है एच की वैल्यू। और आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर का फॉर्मूला क्या है, ये होता है V square sine of two theta upon g होता है, small g, acceleration due to gravity. अच्छा, अब आपने अगर इन दोनों को रेशियो कर लेना है, क्या हो जाएगा, आर अगर आप यहाँ पे इनका रेशियो निकालो तो क्या हो जाएगा, h upon R is equal this upon this हो जाएगा। कहने का मतलब यहाँ पे v square v square cancel हो जाएगा, है ना। क्या मिलेगा, मिलेगा साइन स्क्वायर थीटा। क्या मिलेगा, sine square theta upon two g upon क्या मिलेगा, sine of sine of two theta upon g, है ना। जी जी भी कैंसिल हो गया और यहाँ पे क्या बच रहा है, अब आप देखो h upon r sine square theta upon two, और ये जो है वो क्या हो जाएगा, one upon sine two theta हो जाएगा, है ना। ये चूंकि क्या है, जी जो है कैंसिल हो जा रहा है, वन हो जा रहा है, तो कहने का मतलब यहाँ पे मिल रहा है भैया h upon r is equal sine of theta into sine of theta upon two into two sine of theta cos of theta. क्यों? Because आपको पता है कि साइन टू थीटा की वैल्यू क्या होती है, two sine theta cos theta होती है, है ना। तो ये एक साइन थीटा कैंसिल कर लो यहाँ पे, ये टू टू जब फोर हो जाएगा, क्या बचा यहाँ पे, बचा one upon four, one upon four क्या, टेन थीटा, है ना। मतलब क्या है कि h upon r is equal one upon four tan of theta, है ना। मतलब क्या लिखेंगे, h is equal लिख सकते हैं r tan of theta by four, ये लिख सकते हैं, राइट। अच्छा, अगर आप इसको r के टर्म में करोगे तो ये क्या हो जाएगा, फोर एच हो जाएगा, tan theta इधर आएगा, कॉट थीटा हो जाएगा। कहने का मतलब है कि r is equal four h, four h cot of theta आप कर सकते हो, कर सकते हो ना। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, r equal four h cot theta, ये अवेलेबल है, इसका मतलब option B is the correct option. बड़ी आसानी से आपने सॉल्व कर लिया, देखिए, है ना। तो इसको आपको सॉल्व कर लेना है, सिर्फ आपने क्या किया था, फॉर्मूला अप्लाई कर लेना था, है ना, बस आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, A body of mass m, capital M, moving with the velocity capital V explodes with, uh, explodes into two equal parts. If one comes to rest and the other body moves with velocity v, what would be the value of v? अच्छा, यहाँ पे ये वाला जो v है और ये वाला v, दोनों कंफ्यूज नहीं होना, ये कैपिटल V है, ये स्मॉल v है। पूरे स्टेटमेंट में कितना भी बड़ा आपको स्टेटमेंट दे दे, मेन मेन पॉइंट्स को आपको पकड़ना है। देखिए यहाँ पे कैपिटल एम की बात की जा रही है, कैपिटल वी की बात की जा रही है, स्मॉल we की बात की जा रही है, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जा रहा है, है ना, ये आपने पकड़ लिया। फिर बोल रहा है कि एक पार्ट जो है वो रेस्ट पे आ जा रहा है, रेस्ट पे आ जा रहा है। अब ये दो तीन पॉइंट्स में आपको समझ लेना है। मोटी बात क्या हो रही है यहाँ पे, मोमेंटम की बात हो रही है। कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम आप लगाओगे यहाँ पे, तभी यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा, है ना। तो देखो आपको पता है कि जो मोमेंटम होगा, जो पी आई होगा, वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा कैपिटल एम वी। अब यही इनिशियल मोमेंटम क्या हो जाएगा, फाइनल मोमेंटम के इक्वल होगा, और फाइनल मोमेंटम जो मिलेगा वो दो पार्ट्स के मोमेंटम के सम के इक्वल होगा, because वो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जा रहा है, है ना। तो दो इक्वल पार्ट का मतलब क्या है कि एक का जो मास है वो भी एम बाई टू होगा और दूसरे का भी जो मास है वो भी एम बाई टू होगा, है ना। वेलोसिटी आप देख लो कि एक की वेलोसिटी स्मॉल we हो जा रही है और एक की वेलोसिटी क्या हो जा रही है, एक की वेलोसिटी जीरो हो जा रही है, because यहां बोल रहा है कि if one comes to rest, तो रेस्ट का मतलब क्या हो जा रहा है, उसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जा रही है, है ना। अब आप यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा दो, मतलब कि यहाँ पे P is equal क्या हो जाएगा, m by two into zero plus m by two into small v, है ना। यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा आपको कैपिटल एम वी और ये जीरो हो जाएगा, है ना। तो कहने का मतलब आप यहाँ पे स्मॉल we इसको कर सकते हैं और स्मॉल we की जो वैल्यू मिलेगी, अच्छा यहाँ पे टू भी है, है ना, तो ये इधर आ जाएगा, टू एम वी हो जाएगा, तो स्मॉल we की जो वैल्यू हो जाएगी वो टू we हो जाएगी, एम एम कैंसिल हो जाएगा, कंडीशन आपको मिल गई, है ना। Small v is equal to two times of capital V, है ना। तो ये है, आपको सिर्फ स्टेटमेंट में छोटे छोटे टर्म्स पकड़ने हैं और उनका मतलब क्या है वही पकड़ना है, है ना। बाकी तो स्टेटमेंट आलतू फालतू होता है, है ना। क्वेश्चन में भी उसी तरीके से आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश की जाती है और रियल लाइफ में भी ऐसे आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश जाती है। बहुत सारा वर्डिंग, बहुत सारा डायलॉग बाजी, बहुत सारा भाषण दिया जाता है, है ना, लेकिन उसमें काम की बात दो चार वर्ड्स के ही रहते हैं, है ना। तो इसी तरीके से आपको क्वेश्चन को भी समझना है। बहुत आपको ये नहीं समझना कि यार बड़े बड़े क्वेश्चन हैं, बड़ा बहुत मोटी बुक मिल गई, बहुत लेंदी। कॉन्सेप्ट आपको पकड़ना है। कॉन्सेप्ट जो है बहुत कुल मिला के आप पूरी फिजिक्स में देखोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, पचास साठ कॉन्सेप्ट हैं, है ना, पचास साठ थ्योरीज हैं, आप उनको दिमाग में रखो, आपका काम बन जाएगा, राइट। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, the magnetic flux linked with a coil in weber is given by the equation phi is equal 6t square plus 3t plus 2, then the magnet magnitude of the induced EMF in the coil at t equal 3 second will be। अच्छा, यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है 39 वोल्ट, 44 वोल्ट, 36 वोल्ट या 50 वोल्ट। अच्छा, अब यहाँ पे कॉइल के थ्रू इंड्यूस्ड ईएमएफ की बात की जा रही है। आपको पता है कि जब भी हम फ्लक्स में चेंज करते हैं, है ना, तो फ्लक्स में चेंज होने की वजह से क्या होता है, उस कंडक्टिंग बॉडी में एक ईएमएफ इंड्यूस होता है और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या करता है, उसमें करंट डेवलप करता है, करंट प्रोड्यूस करता है, है ना। अच्छा, यहाँ पे जो रिलेशन बनता है इंड्यूस्ड ईएमएफ और, अ, चेंज इन फ्लक्स में, वो क्या बनता है, वो ये बनता है कि E is equal minus D phi by D T. क्या बनता है, minus D phi by D T. अच्छा जी, तो यहाँ पे माइनस क्या बताता है, यहाँ पे बताता है कि negative rate of change of flux, right. अच्छा, तो इसको अगर आप मैग्नीट्यूड के फॉर्म में देखेंगे तो ये क्या बनेगा, minus D phi by D T. अब आपने क्या कर लेना है, आपने इसको बड़ी आसानी से, अ, डिफ्रेंशिएट कर लेना है। ये क्या बनेगा, सिक्सटी स्क्वायर, है ना, तो हो जाएगा, मैं डायरेक्टली यहाँ पे कर रहा हूं, हो जाएगा ये twelve T plus three plus zero, because two जो है वो कांस्टेंट है, वो जीरो हो जाएगा। अच्छा जी, आपसे पूछा जा रहा है टाइम थ्री सेकेंड, यानी कि तीन सेकंड के बाद उसमें कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो चलो भैया यहाँ पे टी की वैल्यू थ्री रख दो, तो twelve into three plus three that is thirty nine. मतलब कि ई की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, थर्टी नाइन वोल्ट आएगी। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जा रहा है, करेक्ट ऑप्शन हो जा रहा है थर्टी नाइन वोल्ट, है ना। बड़ी आसानी से सॉल्व कर लिया, कुछ नहीं करना था, सिर्फ आपने यहाँ पे रिलेशन दिमाग में रखना था, E is equal minus D phi by D T, है ना। रेडी, तो यही है, आपको फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है, फॉर्मूला अगर आपको याद है और कॉन्सेप्ट याद है। चलिए देखते हैं next question. The dispersion is, आप देखिए कुछ नहीं है, फिर यहाँ पे स्टेटमेंट में क्वेश्चन पूछ लिया है डिस्पर्जन क्या है। डिस्पर्जन आप जो है वो नाइन टेन से पढ़ते आ रहे हैं। डिस्पर्जन जो है बेसिकली क्या होती है, व्हाइट लाइट जब प्रिज्म से पास करती है तो वो क्या हो जा रही है, अपने सेवन कंस्टिट्यूएंट कलर्स में वहां पे टूट जा रहा है, डिस्ट्रीब्यूट हो जा रही है, वहां पे एक स्पेक्ट्रम मिल जा रहा है कलर्स का, है ना, जो कि आ, क्या है, रेड से वायलेट की तरफ शिफ्ट होता है। तो आपको सिर्फ यहाँ पे कॉन्सेप्ट दिमाग में रखना है और पढ़ के करेक्ट कर देना है। तो आप देखो, reflection of light rays from a surface, bending of light ray at a corner, नहीं नहीं, bending of light ray towards normal when it travels from one medium, नहीं, splitting of white light into its constituent colours, जी बिल्कुल करेक्ट है, तो आपने करेक्ट कर लिया, कुछ है ही नहीं है, है ना। तो काफी आसान सवाल भी पूछे जाते हैं स्टेटमेंट अगर आपको दिमाग में आपको याद है तो, है ना। चलिए देखते हैं next question. Two conducting wires A and B are made of same material. If the length of B is twice that of A and radius of circular cross section of A is twice that of B, then their resistance RA and RB are in the ratio. अच्छा जी, अब यहाँ पे रेजिस्टेंस के टर्म में बात की जा रही है, रेजिस्टेंस में कंडीशन यहाँ पे दे दी जा रही है दो वायर्स का। अच्छा, अब यहाँ पे भी मेन वर्डिंग को पकड़िए, मेन वर्डिंग क्या है, मेड ऑफ सेम मटेरियल। पहली बात तो ये है कि मतलब अगर सेम मटेरियल के बने हुए हैं तो उनकी जो रेजिस्टिविटी होगी वो सेम होगी, है ना। फिर यहाँ पे बोला जा रहा है कि बी की जो लेंथ है वो क्या है, ए की लेंथ की ट्वाइस है, right. And radius of circular cross section of A, और ए का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, आ, आ, मतलब ए का जो रेडियस है, क्रॉस सेक्शनल रेडियस है, वो क्या है, बी का ट्वाइस है। अब इसी कंडीशन को आपको होल्ड करा लेना है। तो पहले भैया जनरल फॉर्मूला आप दिमाग में रख लो। जनरल फॉर्मूला क्या होता है, रो एल अपॉन ए, मतलब कि रेजिस्टिविटी, लेंथ एंड एरिया, ये होता है। अब दो वायर्स की बात कर रहा है, एक है आर ए, तो आर ए का क्या हो जाएगा, रो यहाँ पे एल ए अपॉन एरिया, यही होगा ना। अच्छा, आर बी क्या हो जाएगा, rho L B upon area, यही होगा। चलिए अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे इन दोनों का रेशियो फाइंड कर लेना है, R A upon R B कर लेना है, रो रो कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा, एल ए, मतलब R A upon R B is equal क्या मिलेगा, L A upon area. Area क्या हो जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पे वायर के क्रॉस सेक्शन एरिया की बात कर रहे हैं तो पाई आर स्क्वायर के टर्म में आप लोगे, और एरिया में रेडियस जो होगी वो आप रखोगे, तो मतलब ये है कि पाई आर ए का होल स्क्वायर, और उसी तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा, एल बी हो जाएगा, और आप क्या लिखोगे, पाई आर बी का होल स्क्वायर, यही ना रखोगे, है ना। तो अब आपने क्या कर लेना है, कंडीशन को होल्ड कर लेना है, कंडीशन को सेटिस्फाई करा लेना है। कंडीशन क्या है, कंडीशन है कि length of B is twice that of A, मतलब कि एल बी को आप क्या लिख सकते हैं, टू एल ए लिख सकते हैं। फिर क्या है, radius of circular cross section A is twice that of B, मतलब कि इसको आप टू आर बी का होल स्क्वायर कर सकते हैं। तो ऐसे ही चेंज कर लीजिए फटाफट। यहाँ पे क्या हो जाएगा, L A upon pi R, R A की जगह क्या हो जाएगा, two R B, two R B का होल स्क्वायर, है ना। और यहाँ पे मिलेगा आपको एल बी की जगह टू एल ए, क्या मिलेगा, टू एल ए, और यहाँ पे आपने पाई आर बी का होल स्क्वायर रहने दिया। चलिए अब आपने क्या कर लिया, एल ए एल ए को कैंसिल कर लिया, और ये आ, क्या मिलेगा, टू का स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, आर बी के square, pi R B square, pi R B square cancel हो जाएगा, यहाँ पे क्या मिलेगा, वन बाई फोर। तो कहने का मतलब है भैया कि R A, R A upon R B जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, वन अपॉन फोर मिलेगा, अपॉन चूंकि ये टू अपॉन वन है तो इसको करोगे तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन टू हो जाएगा, है ना। इसका मतलब वन अपॉन एट। तो R A is to R B की जो वैल्यू मिलेगी that is one is to eight मिलेगी। आपको आंसर मिल गया। सिर्फ आपने यहाँ पे क्या करना था, रिलेशन को सेटिस्फाई करना था कंडीशन के हिसाब से, मिल गया आंसर आपको। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is incorrect regarding centre of mass. फिर यहाँ पे स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन है, आपको कॉन्सेप्ट पता है सेंटर ऑफ मास का, तो पढ़ के आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। चलिए आपको मैं बता दूं सेंटर ऑफ मास क्या होता है। सेंटर ऑफ मास एक पॉइंट होता है जो उस पर्टिकुलर बॉडी का, कोई भी शेप की बॉडी हो, उस शेप वाली बॉडी के टोटल मतलब हर एक पॉइंट पे जो मास होता है उस मास का एक सेंट्रल पॉइंट मिलता है बॉडी के अंदर, राइट, जो उसके पूरे के पूरे मास को, हर एक पॉइंट के मास को रिप्रेजेंट करता है। रिप्रेजेंट करने का मतलब यह है भैया कि अगर आप उस बॉडी में सेंटर ऑफ मास में अगर आप फोर्स अप्लाई करोगे तो ऐसा करने पे वो बॉडी ट्रांसलेशनल मैनर में मूव करेगी, मतलब कि एक ट्रांसलेशनल पाथ वो फॉलो करेगी अपने मोशन में पर्टिकुलर फोर्स अप्लाई करने पे, राइट। तो ये प्रॉपर्टी होती है, यानी कि अगर आपने फोर्स अप्लाई किया और वो ट्रांसलेशनल मोशन में चलना स्टार्ट कर दे रही है, इसका मतलब है कि आपने फोर्स जो अप्लाई किया है वो सेंटर ऑफ मास पे या सेंटर ऑफ मास के जस्ट आसपास फोर्स को अप्लाई किया है, तभी ऐसा पॉसिबल हो पाता है, राइट। और अगर आप, आप नहीं करते हो, सेंटर ऑफ मास से ऊपर करते हो, नीचे करते हो, दाएं करते हो, बाएं करते हो, तो वहां पे कुछ अलग देखने को मिलता है, वहां पे कुछ रोटेटरी कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है, रोटेटरी मैनर देखने को मिलता है, है ना। क्योंकि आपको पता है रोटे, रोटेशनल मोशन कब होता है, रोटेशनल मोशन टॉर्क मिलने की वजह से होता है। टॉर्क में क्या होता है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, है ना। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस तभी मिलेगा जब आप उस सेंटर से पर्टिकुलर उसकी डिस्टेंस को देखोगे। तो ये है कॉन्सेप्ट, है ना। बहुत डिटेल में आपको यहाँ पे नहीं समझाऊंगा because time ज्यादा हो जाएगा। आपने जरूर इस पॉइंट को पकड़ लिया होगा कि सेंटर ऑफ मास क्या है, centre of gravity, centre of mass दोनों में फर्क होता है, है ना। सेंटर ऑफ मास जो होगा वो हमेशा बॉडी के अंदर होगा, राइट। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। Center of mass of gravity is the point through which the force of gravity acts on an object of system. नहीं, center of mass of a body is point at which the whole of the mass of the body can be assumed as a point mass. The center of mass of a body will always be inside the body. तो भैया यहाँ पे ये आ, क्या बोल रहा है, the centre of mass of a body will always be inside the body. All of the above statement are correct regarding centre of mass. तो देखो यहाँ पे ये क्या हो जा रहा है, the centre of mass of body will always be inside the body, तो ये इनकरेक्ट हो जा रहा है। मैंने आपको क्या बोला कि ये Centre of gravity and centre of mass दोनों में फर्क होता है, आपको सिर्फ उस मैनर में देखना है, है ना। तो आपको ये नहीं दिमाग में रखना है कि सेंटर ऑफ बॉडी जो है हमेशा बॉडी के अंदर, सेंटर ऑफ मास बॉडी के हमेशा अंदर होगा, नहीं, है ना। तो ये आप दिमाग में रखिए, क्वेश्चन आसानी से आप सॉल्व कर लेंगे, राइट। तो अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। The linear momentum of a particle is increased by 25% then find the increment in the kinetic energy if the mass of the particle is constant. तो भैया यहाँ पे पूछ रहा है कि अगर एक लीनियर मोमेंटम पार्टिकल का इंक्रीज कर दिया जा रहा है, then find the increment in the kinetic energy if the mass of the particle is constant. Particle का मास जो है वो कांस्टेंट रखा जा रहा है, लेकिन यहाँ पे उसकी काइनेटिक एनर्जी को क्या कर, मोमेंटम को क्या कर दिया जा रहा है, चेंज कर दिया जा रहा है। कितना कर दिया जा रहा है, 25% कर दिया जा रहा है। चलिए, तो यहाँ पे मैं क्या बोल रहा हूँ, आपको रिलेशन पता होना चाहिए काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में। तो काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम का जो रिलेशन होता है that is P square upon two M होता है। क्या होता है, P square upon two M होता है। अच्छा जी, अब मान लेते हैं यहाँ पे कि जो मोमेंटम है वो 100 है और मास जो है वो भी 100 है। जब भी परसेंट की बात हो तो आप इस तरीके से वहां पे लेट कर सकते हैं और रिलेशन को फाइंड कर सकते हैं, because percent में चीजें वहां पे क्या हो जाएंगी, कैंसिल होके वो आपको परसेंट में ही देंगी, है ना। तो आप देखो पी स्क्वायर क्या क्या हो जाएगा अगर आप इसको लेट कर रहे हैं, let let P is equal hundred and M is equal भी क्या है 100। तो भैया यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये 100 into hundred upon two into hundred, मतलब क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और ये मिलेगा 50, है ना। तो ये इसकी हो जा रही यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी इनिशियल हो जा रही मान लो। अब के एफ इज इक्वल क्या हो जाएगा, के एफ इज इक्वल हो जाएगा ये 125 हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे क्या हो जा रहा है, 25% इंक्रीज हो जा रहा है, है ना। तो 125 125 और यहाँ पे क्या मिल जाएगा, यहाँ पे मिल जाएगा 200 मिल जाएगा, है ना, या 2 इंटू हंड्रेड मिलेगा। अच्छा, 125 125 जब आप सॉल्व करोगे तो क्या मिलता है आपको, मिलता है 15,625 मिलता है ना। और इसको आप करो इस तरीके से तो क्या हो जाएगा, टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर एंड टू फाइव जा टेन, राइट। तो आप देखो क्या हो जाता है, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, है ना। तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, डेसिमल मिलेगा। तो seventy eight twelve point five K F मिल जा रहा है। अच्छा, change in kinetic energy percentage में तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, यहाँ पे चेंज इन काइनेटिक एनर्जी परसेंटेज में अगर इसको देखना है तो क्या मिलेगा, K F minus K I upon K I into hundred करना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना। तो भैया जब आप इस तरीके से करोगे K F minus K I, तो ये क्या मिल रहा है 78, मतलब कि 78 12.5 माइनस 50 करोगे, because initial कितना है 50 है, अपॉन कितना करोगे यहाँ पे अगेन 50 करोगे और टोटल का क्या करोगे 100 करोगे, because percent में चेंज करना है। तो ये मिलेगा, यहाँ से 50 आप सब्ट्रैक्ट कर दो, 78 में से 50 जाएंगे कितना बचेगा 28, 28 12.5 है ना, इस तरीके से अपॉन 50, 50 को इंटू इस तरीके से करोगे तो क्या आ जाएगा 2 टाइम्स हो जाएगा, है ना। तो आप देखो आपने क्या किया यहाँ पे, तो इस जब इसको आप सॉल्व करोगे तो इसको सॉल्व करने पे क्या मिल जाएगा, आप इसको मल्टीप्लाई करो, आप 28 को जब मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ 28.12 आना चाहिए ना, सॉरी यहाँ पे गलत हो गया। जब आप इसको इस तरीके से करोगे के एफ माइनस के आई कहाँ गया, टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ये यहाँ पे डेसिमल था भाई, यहाँ पे डेसिमल था, है ना। तो आप देखो इस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा, डेसिमल इसको कंसिडर मत करना। तो ये मिलेगा आपको, क्या मिलेगा 28.125 करोगे तो क्या हो जाएगा 56 मिलेगा, और 125 जब करोगे तो क्या मिल जाएगा 25 मिल जाएगा, यानी कि 56 पॉइंट क्या मिलेगा 56.25%। ये आपको आंसर मिल गया। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, राइट। तो इस तरीके से आपको करेक्टली यहाँ पे सॉल्यूशन निकाल लेना है, इसको सॉल्व कर लेना है। थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान रखना है डेसिमल वगैरह का, जैसे मैंने गलती की है ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, चलिए तो the work done on moving a charge particle of minus five coulomb in an electric field is hundred joule, find the potential difference. अब देखो सीधे तौर पे यहाँ पे फॉर्मूले के टर्म में क्वेश्चन पूछ लिया, पोटेंशियल डिफरेंस पूछ रहा है, चार्ज गिवन है और वर्क डन भी पूछ रहा है, कितना वर्क डन करना पड़ रहा है उस चार्ज को रखने के लिए, है ना। तो आपको पता है कि V इक्वल क्या होता है, W by Q होता है, राइट। तो भैया यहाँ पे जो W है that is hundred joule है और चार्ज जो है वो माइनस फाइव कूलम है, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा माइनस ट्वेंटी, मतलब माइनस ट्वेंटी वोल्ट। आसानी से सॉल्व कर लिया, कुछ है ही नहीं इसमें, है ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है The escape velocity on Earth is 11.2 kilometers. Find the escape velocity on a planet having mass twice that of Earth and radius half that of Earth. अच्छा जी, अब यहाँ पे एस्केप वेलोसिटी के टर्म में पूछ रहा है, कंडीशन यहाँ पे कर दे रहा है कि find the escape velocity on a planet having mass twice that of Earth and radius of half that of the Earth. तो भैया अर्थ पे जो एस्केप वेलोसिटी आप निकालते हो उसके लिए फॉर्मूला क्या लिखते हो, उसके लिए फॉर्मूला लिखते हो two G M upon R E, है ना, और एम किसका, अर्थ का एम। तो अब आप यहाँ पे कंडीशन अप्लाई कर लो। कंडीशन क्या है, कंडीशन ये कह रही है कि मास जो है, मान लो अब वी नहीं आपको पी निकालना है, किसी प्लेनेट का निकालना है, तो आपने क्या कर लेना है, मास को दुगना कर लेना है अर्थ के उसमें से। तो ये जो हो जाएगा डायरेक्टली आप यहाँ पे करो two into two G M E हो जाएगा ना, because इसका टू टाइम्स कर लेना है, मैं एक स्टेप यहाँ पे ओमिट करके लिख रहा हूँ। और आर ई जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, मतलब आर पी जो हो जाएगा वो आर ई का हाफ हो जाएगा, तो मतलब हो जाएगा आर ई बाई टू, ये होगा ना, ये पूरा क्या है स्क्वायर रूट में है। तो वीपी की वैल्यू क्या मिलेगी भैया, यहाँ पे ये टू है ऊपर जाएगा, और एम ई आपको क्या करना है यहाँ पे, चूंकि बोल रहा है कि रेडियस के टर्म में है, तो सिर्फ आपने क्या कर लेना है यहाँ पे, चूंकि रेडियस के टर्म में अगर आपको रिलेशन फाइंड करना है तो आपको मास को भी रेडियस में निकाल लेना है। रेडियस तभी मिलेगा जब आप इसको वॉल्यूम और डेंसिटी में रखोगे, है ना। तो मिलेगा यहाँ पे टू इंटू टू जी और ये मिलेगा four by three pi R E cube into rho P, है ना, इस तरीके से upon R E by two, क्या है आर ई बाई टू, ये ऊपर जाएगा, है ना, तो क्या मिलेगा आपको यहाँ पे मिलेगा, ये ऊपर जाएगा तो ये क्या मिल जाएगा, टू टू जा फोर, फोर बाहर आ सकता है, है ना, तो फोर को आपने बाहर कर लिया, मतलब वीपी की जो वैल्यू आ रही है वो क्या हो जाएगा, फोर को बाहर कर लिया, आर ई से आर ई कैंसिल हो जाएगा, आर स्क्वायर बचेगा, ये भी बाहर आ जाएगा, फोर आर ई का होल स्क्वायर, अंडर रूट क्या बचेगा, अंदर बचेगा eight by three G pi, क्या बचेगा eight by three G pi and rho P, यही बचेगा ना। तो आप देख लो भैया यहाँ पे ये सारा का सारा कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, तो यहाँ पे इस पे डिपेंड नहीं करेगी ये क्वांटिटी, किस पे डिपेंड करेगी, वेरिएबल पे डिपेंड करेगी, दैट इज आर, राइट. तो सॉरी आर स्क्वायर नहीं, यहाँ पे अंदर आर स्क्वायर था ना, तो बाहर आएगा तो क्या हो जाएगा, आर ही हो जाएगा। तो फोर ई, यहाँ पे देखो फोर भी हमने गलत निकाल लिया, टू होगा ना, यहाँ अंदर फोर है तो बाहर निकलेगा तो क्या होगा, टू हो जाएगा। तो वीपी इक्वल क्या हो जा रहा है, टू आर ई, तो वीपी की वैल्यू क्या हो जा रही है, टू आर ही हो जा रही है। कहे मतलब इक्वल नहीं बोलेंगे इसको, बोल सकते हैं प्रोपोर्शनल, मतलब कि इस पॉइंट पे, मतलब कि इस प्लेनेट पे जो एस्केप वेलोसिटी मिलेगी वो रेडियस का टू टाइम्स होगी, इसके प्रोपोर्शनल होगी। तो भैया यहाँ पे ये क्या हो जाएगी, इसका अगर अर्थ पे इस तरीके से है तो इस पे क्या हो जाएगा, इसका टू टाइम्स हो जाएगा, मतलब इसको टू टाइम्स से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वीपी इज इक्वल क्या हो जाएगा, टू वी ई हो जाएगा, मतलब कि इसको इंटू कर दो, क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर एंड दिस ट्वेंटी टू, तो twenty two point four kilometre per second correct answer हो जाएगा। इस तरीके से आपने सॉल्व कर लेना है, बहुत बेसिक है, सिर्फ रिलेशन निकालना आना चाहिए। चलिए देखते हैं next question. Charged particle of charge Q and mass m is moving in a magnetic field B with a velocity v. The velocity is perpendicular to the magnetic field. Find the radius of the path followed by the charged particle. अब देखो यहाँ पे भी बड़ा आसान सवाल है। मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एक चार्ज को मूव कराया जा रहा है, परपेंडिकुलरली मूव कराया जा रहा है, है ना। पूरे स्टेटमेंट में दो तीन वर्ड आपको पकड़ना है। क्या बोल रहा है कि the velocity is perpendicular to the magnetic field, है ना। मैग्नेटिक फील्ड की क्या हो जा रही है, परपेंडिकुलर हो जा रही है। तो जैसी परपेंडिकुलर कंडीशन आ रही है तो इसका मतलब है कि वो चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में सर्कुलर पाथ को फॉलो करेगा, ये आपको मालूम होना चाहिए, है ना। और एक रेडियस के साथ इसमें मूव करेगा, राइट। और आपको पता है कि इसमें एक सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा, वो सेंट्रीपिटल फोर्स कहां से मिलेगा, वो सेंट्रीपिटल फोर्स मिलता है क्यू वी बी से मिलता है, है ना, इसके। और जनरल फॉर्मूला क्या बनता है, M V square by R मिलता है, है ना। मान लो इसकी रेडियस क्या है, इसकी रेडियस are है, तो अब आप कंडीशन अप्लाई कर लो ना, रेडियस ही तो पूछ रहा है। तो आपने क्या कर लेना है, Q V B is equal M V square by R, है ना। तो रेडियस पूछ रहा है तो रेडियस आपने इधर कर लिया, आर इज इक्वल क्या हो जा रहा है, M V square upon Q V B, है ना। एक we cancel हो गया और क्या बचा यहाँ पे, आर इक्वल मिला M V upon Q V, क्या मिला, क्यू वी, है ना। तो रिलेशन मिल गया M V upon Q B, M V upon Q B कहाँ है, ये है। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जा रहा है, बी हो जा रहा है। तो फॉर्मूले में बार बार आपको इस चीज इस चीज को बोल रहा हूं कि फॉर्मूला याद रखिए, रिलेशन याद रखिए, कॉन्सेप्ट याद रखिए और फॉर्मूला मेकिंग आपको यहाँ आना चाहिए क्लैरिटी के साथ। आप तुरंत वहां पे क्वेश्चन को सॉल्व कर जाएंगे। तो आपको ज्यादा से ज्यादा जो प्रैक्टिस करनी है वो इसी तरीके से करनी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, human hair cling together when it is removed from water due to force of attraction between hairs, surface tension, viscosity of water, characteristics proper of hairs. तो भैया अगर वाटर से हेयर को मतलब बाल को धुला जा रहा है वाटर से, या आप नहा के निकल रहे हो तो आपके बाल चिपक जा रहे हैं, है ना। तो प्रॉपर्टी किसकी वजह से हो रही है, किसकी प्रॉपर्टी की वजह से ऐसा हो रहा है, ये आपको दिमाग में रखना है कि वाटर है और वाटर में एक खास प्रॉपर्टी होती है दैट इज सरफेस टेंशन, है ना। बार बार इस चीज को मैंने आपको बोला है कि सरफेस टेंशन एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिस प्रॉपर्टी की वजह से वाटर अपने आप को मिनिमम एरिया में रखने की कोशिश करता है। वो एक स्फीयर बनना चाहता है, वो एक बूंद बनना चाहता है, मिनिमम एरिया कवर करने की कोशिश करता है। और ये किस वजह से होता है? Due to surface tension, right. तो बाल चिपक जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि वो मिनिमम एरिया लेने की कोशिश कर रहा है, राइट। तो किसकी वजह से हो पा रहा है? सरफेस टेंशन की वजह से हो पा रहा है। आसान था, सॉल्व कर लिया। चलिए देखते हैं next question. What is the value of unknown resistance when connected with 8 ohm in parallel combination to give the equivalent resistance 3 ohm? अब देखो पैरेलल कॉम्बिनेशन दे दिया है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस दे दिया है, एक रेजिस्टेंस की वैल्यू भी दे दिया है, दूसरा निकाल लेना है फटाफट। फॉर्मूला वही है, क्या है? R equivalent is equal one upon R one plus one upon R two. अच्छा, आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी है यहाँ पे गिवन है, कितना है? थ्री है। आर वन की वैल्यू है यहाँ पे क्या, मान लो नहीं गिवन है, are to की वैल्यू गिवन है एट, ठीक है। तो ये इधर जाएगा, आप वन अपॉन आर वन क्या हो जाएगा, वन अपॉन आर वन हो जाएगा one upon three minus eight, मतलब यहाँ पे ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ये एट टाइम्स जाएगा, ये थ्री टाइम्स जाएगा, eight minus three that is five by twenty four, यही ना होगा one upon R one, right. तो आर वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर वन की वैल्यू हो जाएगी भैया ट्वेंटी फोर ओम, राइट। ये आपने सॉल्व कर लिया। तो यहाँ पे आ, देखो क्या, सॉरी ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। इस तरीके से सॉल्व कर लेना है, बड़े आसान सवाल है। चलिए देखते हैं next question. If the threshold frequency for photoelectric effect on sodium metal is 1.6 into 10 power 4 hertz, then find its work function if Planck constant is this. बड़ा आसान सवाल है यहाँ पे। फिर आपसे पूछ रहा है कि threshold frequency for photoelectric effect sodium metal की इतनी है। आपको पता है कि किसी भी सब्सटेंस का, और खास तौर पे हम मेटल की अगर बात कर रहे हैं और वहां पे हम इलेक्ट्रॉन एमिट कराने की बात करते हैं, फोटो फोटो एमिजन कराने की बात करते हैं, तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में आपने पढ़ा है कि वो तभी पॉसिबल हो पाता है जब उसको एक थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी वाली रेडिएशन के कांटेक्ट में लाया जाता है। अगर वो मिनिमम फ्रीक्वेंसी नहीं मिलेगी, यानी कि उस फ्रीक्वेंसी वाली रेडिएशन को आप नहीं रखोगे, तब तक एमिशन नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन बाहर एमिट नहीं होगा। तो उस फ्रीक्वेंसी को हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। तो हर एक मैटर का वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होती है, अलग अलग होती है। यहाँ पे सोडियम की फ्रीक्वेंसी बता रहा है 1.6 point six into ten to the power four hertz, right. तो भैया आपने पता है यहाँ पे वर्क फंक्शन क्या होता है, work function is equal H nu naught. Nu naught क्या है यहाँ पे, यहाँ पे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, एच क्या है, प्लैंक कांस्टेंट है, और वर्क फंक्शन ये होता है कि टोटल एनर्जी उसको कितना चाहिए उस इलेक्ट्रॉन को अपने जगह से एमिट होने के लिए, तो ये होता है वर्क फंक्शन, है ना। तो इसको आप मल्टीप्लाई कर लोगे, फाइव की वैल्यू क्या मिल जाएगी, इसकी वैल्यू है six point six into ten to the power minus thirty four into one point six into ten to the power four hertz, है ना। इसको आप करोगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, माइनस थर्टी हो जाएगा, और ये six point six and sixteen सीधा मल्टीप्लाई कर लो, क्या हो जाएगा, सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स, नाइन कैरी, सिक्सटीन सिक्स जा ninety six plus six one hundred five, है ना, इस तरीके से। तो अब आप देखो दो डेसिमल आप लगा दोगे टेन पॉइंट फाइव सिक्स और यहाँ पे मिलेगा माइनस थर्टी फोर, है ना। तो ten point five six into ten power minus thirty, thirty हो जाएगा ना, थर्टी फोर नहीं, यहाँ पे कैंसिल हो गया एक फोर, तो ये इतनी वैल्यू आ जाएगी। तो वर्क फंक्शन की वैल्यू कितनी हो जा रही है, ten point five six into ten power minus thirty joule. आसानी से सॉल्व कर लिया, सिर्फ यहाँ पे क्या करना था, कैलकुलेशन करना था, फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए था, है ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which logic gate will produce the following output. अच्छा, जब भी लॉजिक गेट की बात आई है तो मैंने आपको बार बार बोला है कि लॉजिक गेट का सिंबल आपको पता होना चाहिए, किस लॉजिक गेट को वो रिप्रेजेंट करता है, है ना। नाम को दे दिया जाएगा, सिंबल को दे दिया जाएगा, दोनों के टर्म में क्वेश्चन पूछ लेगा कि इस नाम का जो गेट है वो किस तरीके से सिंबलाइज होगा, या ये जो सिंबल है वो किस गेट का सिंबल है। ट्रूथ ट्रूथ टेबल के टर्म में भी क्वेश्चन पूछ लेगा, जैसे यहाँ पूछ लिया है, एक ट्रूथ टेबल यहाँ बना के दे दी गई है, इनपुट आउटपुट बोल रहा है ये किसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है, किसमें ऐसा आउटपुट मिलेगा। तो आउटपुट कैसे आ रहा है, zero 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 one zero one zero zero और वन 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 मिल रहा है। तो भैया क्या होगा, अब मान लो कि आउटपुट जो है, इनपुट क्या है, ए और बी है, तो और के केस में क्या होता है, और के केस में प्लस हो जाता है, क्या होता है, प्लस हो जाता है, ए प्लस बी, है ना, मतलब जुड़ जाएगा। तो जीरो प्लस जीरो करोगे, जीरो जीरो प्लस वन करोगे तो वन आना चाहिए, इसका मतलब इसके लिए गलत हो गया। एंड के लिए क्या होता है, एंड के लिए होता है ए इंटू बी, मतलब zero into zero zero one zero one into zero zero one into one, इसका मतलब इसके लिए करेक्ट मिल रहा है। नैंड गेट के लिए क्या होता है, नैंड गेट के लिए क्या होता है कि ए डॉट बी जो होता है उसका इन्वर्जन हो जाता है, राइट। मतलब कि नैंड गेट का ही क्या होता है, एंड गेट का ही क्या होता है, ये नॉट वर्जन आ जाता है, और नॉट जो होता है वो क्या होता है, और का नॉट वर्जन आ जाता है, है ना। तो मतलब यहाँ पे ए प्लस बी का इन्वर्जन हो जाएगा, तो ऐसा मिलेगा क्या, ऐसा नहीं मिलेगा, बिकॉज वन इंटू वन करोगे तो वन आना चाहिए, वन आएगा, लेकिन वन का इन्वर्जन क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, तो ये भी पॉसिबल नहीं है और ये भी पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब करेक्ट आंसर इज बी। बड़ी आसानी से सॉल्व कर लिया। तो कंडीशन आपको पता होना चाहिए कि किस लॉजिक गेट में हम क्या आउटपुट ले रहे हैं और उसका ट्रुथ टेबल क्या बनेगा, राइट। चलिए देखते हैं next question. If v is equal at plus bt square, v is velocity and t in seconds, then the dimension of b is। अब देखिए डायमेंशन के टर्म में एक अलग टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया गया आपसे। यहाँ पे एक्सप्रेशन दे दिया जा रहा है v is equal at plus bt का होल स्क्वायर। पूछ रहा है कि b की यहाँ पे b का डायमेंशन क्या होगा। चलिए जी, आपको पता होना चाहिए कि डायमेंशनल रूप से जब भी इस तरीके से आपको इक्वेशन दी जाएगी तो आपको पता होना चाहिए कि इक्वेशन में जितने भी टर्म्स होंगे, कोई दो टर्म्स कोई तीन टर्म्स तभी ऐड हो सकते हैं जब वो डायमेंशनली क्या होंगे, सेम होंगे। उनका जो डायमेंशन होगा वो क्या होगा, आर एच एस का जो डायमेंशन होगा वो लेफ्ट साइड के, यानी कि एल एच एस और आर एच एस का जो डायमेंशन होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तभी आप डायमेंशनली उसको करेक्ट बोलेंगे। ये कॉन्सेप्ट पता है? तो चलिए भाई, अगर आप यहाँ पे ए का निकालना चाहोगे, अच्छा ये v है, v का जो डायमेंशन होता है वो आपको पता है एल टी माइनस वन होता है, है ना। तो अगर आप ए टी को करोगे तो ए टी में क्या हो जाएगा, ये ए का अगर डायमेंशन निकालना चाहोगे तो ए का डायमेंशन हो जाएगा L T minus one and ये क्या हो जाएगा, ये वन अपॉन टी हो जाएगा, मतलब कि ये ऊपर जाएगा एल टी माइनस टू हो जाएगा, है ना। तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, एल टी माइनस टू हो जाएगी। लेकिन यहाँ पूछ क्या रहा है, यहाँ बी की वैल्यू पूछ रहा है, बी का डायमेंशन पूछ रहा है, तो आपको इसको भी इसके इक्वल कर लेना है, बिकॉज मैंने क्या बोला कि यहाँ पे तभी ये इक्वल होगा जब एल एच एस के डायमेंशन के इक्वल होगा, है ना। तो B T square L T minus one is equal B T square, तो बी का जो डायमेंशन मिलेगा वो L T minus one and ये क्या हो जाएगा, नीचे जाएगा वन अपॉन टी स्क्वायर, है ना, ऊपर जाएगा तो माइनस टू टू हो जाएगा, minus one minus two minus three हो जाएगा, मतलब बी का जो डायमेंशन मिलेगा एल टी माइनस थ्री मिलेगा। भैया आपने आसानी से उसको सॉल्व कर लिया। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option D is the correct option. इस तरीके से सॉल्व कर लेना है। कॉन्सेप्ट यही है कि दो टर्म्स तभी ऐड किया जा सकते हैं, दो टर्म्स तभी सब्ट्रैक्ट किए जा सकते हैं जब उनका डायमेंशन सेम हो, राइट। एलएचएस का डायमेंशन आरएचएस के डायमेंशन के इक्वल होगा, ये दिमाग में रखिए कॉन्सेप्ट। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
The velocity of a particle varies with displacement as v square is equal a plus bx, where a and b are constants. The acceleration of the particle is. इस तरीके से आपको क्वेश्चन दे दिया जाएगा, बोल दिया जाएगा कि ये किस आ, तरह के मोशन को रिप्रेजेंट करता है, ये जो फंक्शन है वो किस तरीके के मोशन को रिप्रेजेंट करता है। अच्छा, यहाँ पे आपको बोल दिया जा रहा है क्या, where a and b are constant. तो अच्छा जी, आपको जो फंक्शन गिवन है वो किस में गिवन है, वो गिवन है यहाँ पे x के रिस्पेक्ट में, डिस्प्लेसमेंट के रिस्पेक्ट में, है ना। तो अब आप देखो यहाँ पे अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में, तो ये क्या मिलेगा, v square is equal d d x of a plus b x, ये मिलेगा, है ना। तो यहाँ पे जब आप इसको करोगे तो क्या मिल जाएगा, टू we मिलेगा। अब चूंकि आपने यहाँ पे v को dx माना है तो ये क्या हो जाएगा, dv by D x हो जाएगा। क्या हो जाएगा, dv by D x हो जाएगा, है ना, ये है। अच्छा जी, यहाँ पे जब आप करोगे तो क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट जीरो हो जाएगा और ये क्या मिल जाएगा, b मिल जाएगा, और dx by D x क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, है ना, dx by D x, तो ये वन हो जाएगा b। तो कहने का मतलब अगर हम यहाँ पे करें v dv by d x, v dv by d x, तो ये टू इधर आ जाएगा, क्या बन जाएगा, b बाई टू बन जाएगा, है ना। तो अब आप देखो, अगर आप यहाँ पे इसको टाइम के रेस्पेक्ट में देखना चाहो, किसको, टाइम के रेस्पेक्ट में अगर आपने देखना चाहो dv by D x को, तो आपको पता है कि dv by D x या dv by dt जो होता है वो क्या होता है, वो होता है, आप उसको लिख सकते हैं dv by dx into dx by dt, ऐसे लिख सकते हैं, है ना। तो आप देखो ये क्या हो जाएगा, dx by dt क्या बताएगा, ये बताएगा v को बताएगा, v dv by dx, और ये उसी की वैल्यू है, किसकी वैल्यू है, b by T की वैल्यू है, b by two की वैल्यू है, है ना। इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, b by two होगी। और b आपको क्या पता है, b आपको पता है कि ये कांस्टेंट है, इसका मतलब ये एक एक्सेलरेशन के टर्म में क्या बताएगा, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ही बताएगा, because आपने इसको किसके टर्म में रिप्रेजेंट किया, dv by D T के टर्म में रिप्रेजेंट किया, और dv by dt जो है वो एक एक्सेलरेशन होता है। तो जब आप एक्सेलरेशन के टर्म में आप इसको रिप्रेजेंट करना चाहेंगे तो ये b by two के ही इक्वल आएगा, और b एक कांस्टेंट है, टू भी कांस्टेंट है, इसका मतलब जो एक्सेलरेशन मिलेगा वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मिलेगा, यानी कि मोशन जो होगा वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन होगा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option B is the correct option, right. तो इस तरीके से आपने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a ball is dropped from a height h and rebounds to a height which is 80% of the initial uh, initial height. Find the ratio of the final potential energy to the initial potential energy of the ball. Final potential energy का इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी से रेशियो पूछ रहा है, और कुछ नहीं चेंज हो रहा है, सिर्फ क्या चेंज हो रहा है, हाइट चेंज हो रहा है। इस पॉइंट को आपको पकड़ लेना है। लास्ट वाली जो हाइट है, फाइनल जो हाइट है, वो पुरानी हाइट का 80% है। तो भैया आपने पता है कि पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एम जी एच, राइट। क्या होता है, एम जी एच। अब मान लो ये पी वन है, अब पी एफ जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एम जी एच। इसका हाइट जो हो जा रही है वो क्या हो जा रही है, 80% हो जा रहा है। तो 80% जब आप करोगे तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा भाई, इसका मतलब हो जाएगा 0.8 एच हो जाएगा, है ना। 80% ऑफ यहाँ पे एच की बात बोल रहा है तो 80 एच अपॉन हंड्रेड ही ना होगा। तो आपने क्या कर लेना है, ये रेशियो निकाल लेना है, final potential energy to the initial potential energy, यानी कि root sorry zero point eight M G upon यहाँ पे कितना हो जा रहा है, एम जी एच, है ना। मतलब यहाँ पे क्या हो जा रहा है, एम जी एच, और ये भी एम जी एच हो जा रहा है। तो आपने जो निकालना है वो क्या हो जा रहा है, मतलब वो क्या हो जा रहा है, 0.8 अपॉन वन हो जा रहा है। M G H M G cancel हो जाएगा, डेसिमल आप हटाओगे तो ये क्या हो जाएगा, एट अपॉन टेन हो जाएगा। मतलब टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, मतलब क्या हो जा रहा है फोर अपॉन फाइव, या रेशियो जब फाइंड करोगे तो क्या हो जाएगा फोर इज टू फाइव। तो करेक्ट आंसर इज की, correct answer is B, right. तो बड़ी आसानी से आपने यहाँ पे सॉल्व कर लिया 25 क्वेश्चंस को, कितनी आसानी से। सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना था, कॉन्सेप्ट याद रखना है, फॉर्मूला याद रखना है, फॉर्मूला मेकिंग आना चाहिए, कैलकुलेशन फास्ट होनी चाहिए, आपके क्वेश्चन 25 बड़ी इजीली सॉल्व हो जाएंगे कम समय में। तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करना है। ये थे आपके फिजिक्स के तीन सेट। आई होप आपको क्लैरिटी आ चुकी होगी कि किस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, तैयारी करनी है। फिर भी अगर कहीं पे आपको कुछ रह रहा है, आपको लग रहा है कि यार इसमें कुछ इस तरीके से दिक्कत है, इस पर्टिकुलर टॉपिक में मुझे नहीं समझ में आ रहा है, आप प्लीज कमेंट करें। डेफिनेटली अभी समय है, आप, आपको उसके टाइम में हेल्प की जा सकती है, राइट। तो चलिए देखते रहिए बाकी जो वीडियोज हैं और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। एग्जाम बहुत नज़दीक है और आप सबको एग्जाम के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका एग्जाम अच्छे तरीके से जाए और आप agniveer वायु बन पाएँ, अपने आप को गौरवान्वित कर पाएँ, अपने माता पिता को गौरवान्वित कर पाएँ और देश की सेवा कर पाएँ। चलिए तो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day, great day, thank you.